Confederation of organic food producers and marketing agencies द्वारा भोपाल में ऑर्गेनिक और आयुर्वेदिक आहार समीर का उद्घाटन कृषि मंत्री कमल पटेल ने किया। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश कृषि में नंबर वन है और एमपी ऑर्गेनिक ब्रांड को डेवलप किया जा रहा है। दिव्यांगजन की विशेष क्षमताओं को निखारने के हो प्रयास, राज्यपाल श्री पटेल। राज्यपाल ने ब्लाइंड रिलीफ एसोसिएशन के पदाधिकारियों से की चर्चा। राज्यपाल श्री पटेल ने विश्व रंग पुस्तक यात्रा का किया शुभारंभ। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कबाड़ीवाला संस्था के सदस्यों और लेखक श्री चतुर्वेदी के साथ पौधरोपण किया। मुख्यमंत्री श्री चौहान को पुस्तक द बिगेस्ट अचीवर शिवराज भेंट की गई। मुख्यमंत्री श्री चौहान से केंद्रीय राज्य मंत्री श्री खुबा ने सौजन्य भेंट की। भ्रष्टाचार के खिलाफ चीन सरकार का सख्त कदम, पूर्व अधिकारियों को दो साल कैद के साथ मौत की सजा। पूर्व न्याय मंत्री और चीन के सबसे पावरफुल पुलिस प्रमुखों में एक फू झेंगहुआ ने व्यक्तिगत लाभ के लिए अपने कार्यकाल में सत्रह दशमलव तीन मिलियन अमेरिकी डॉलर का भ्रष्टाचार और सत्ता के दुरुपयोग किया था। इस मामले में गुरुवार को उत्तर पूर्व चीन के जिलिन प्रांत की intermediate people's court of Changchun ने उन्हें दो साल कैद और मौत की सजा सुनाई गई। ईरान में हिरासत में युवती की मौत के खिलाफ प्रदर्शन हुआ हिंसक, सुरक्षा बलों की कार्रवाई में इकतीस की मौत। सरकारी अधिकारियों का कहना था कि अमीनी की मौत दिल का दौरा पड़ने के कारण हुई, लेकिन अमीनी के परिवार ने दावा किया है कि इसके पहले अमीनी को दिल की बीमारी जैसी कोई शिकायत नहीं थी। जेलेंस्की ने भारत के स्थायी सदस्य न होने पर किया सवाल। लिज ट्रस बोलीं, ब्रिटेन बना रहा नए सुरक्षा संबंध। इससे पहले राष्ट्रपति बाइडन ने संयुक्त राष्ट्र महासभा के सत्र में अपने संबोधन में सुरक्षा परिषद में सुधार की बात दोहराई। बाइडन ने कहा कि उनका मानना है कि वक्त आ गया है जब संस्था को और समावेशी बनाया जाए ताकि यह आज के युग की जरूरतों को बेहतर ढंग से पूरा कर सके। भारत का यूएनएससी का स्थायी सदस्य न होना वैश्विक निकाय के लिए भी अच्छा नहीं, एस जयशंकर ने दिया बयान। ऐसी डेली अपडेट के लिए देखते रहिए न्यूज़ डाइजेस्ट metromirror.com.